नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का smart learning यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज का जो सेशन होने वाला है वो pre medieval period के बारे में होने वाला है। कल एंशिएंट इंडिया समाप्त हो चुकी थी, पोस्ट गुप्तन पीरियड तक की बात हो गई थी। आज जो डिस्कस होगा वो pre medieval period होगा। तो आप लोग smart learning के इस यूट्यूब चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आपके जो महत्वपूर्ण सुझाव हैं उनको आप कमेंट सेक्शन में बताइए और ये जो वीडियो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। ये एक सूचना थी। अभी जो था कि बात ancient history की हो गई थी। ancient history में हम लोगों ने वो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तथ्य देखे जो कि exam में संभावित हैं, और जो लोग इसे कंटिन्यू होकर के देख रहे हैं उनको ये पता चल गया होगा कि जो भी इस सेशन में डिस्कस किया गया है वो आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक भी स्टेटमेंट ऐसा नहीं था जो कि क्वेश्चन अपने आप में ना हो। इसलिए आप लोग इसे अधिक से अधिक फैलाइए। तो आज हम लोग पूर्व मध्यकाल की बात करेंगे, pre medieval period की बात करेंगे, क्योंकि आज से मेडिवल इंडिया स्टार्ट होता है। तो जो ओवरऑल बैकग्राउंड था मिडवल पीरियड का, उससे पहले का, कि जब एंशिएंट इंडिया के जो बड़े-बड़े एम्पायर थे, जब वो डिक्लाइन होना स्टार्ट कर देते हैं, जब उनका डिक्लाइन हो जाता है, ठीक, तो फिर एक वैक्यूम क्रिएट हो जाता है कि जब एक बड़ा साम्राज्य धराशायी होता है और फिर एक बड़े साम्राज्य के निर्माण के बीच का जो काल होता है, जैसे एक बड़ा साम्राज्य था और ये फिर उदित साम्राज्य, इसका ये डिक्लाइन होना होना स्टार्ट हो जाता है। पहले इतना बचता है, फिर इतना बचता है, फिर छोटा सबसे हो गया, फिर इससे बड़ा, फिर इससे बड़ा, तो फिर ये जो काल है, ठीक, वही क्या कहता है कि पूर्व मध्यकाल कहलाता है। तो पूर्व मध्यकाल हम लोग पढ़ेंगे, pre medieval period जो पढ़ेंगे, तो पहले हम लोग इन्हें दो पार्ट में इसको डिवाइड करके हम लोग इसको देखेंगे। पहला जो है वो हम लोग देखेंगे नॉर्थ इंडिया, और जो सेकंड है उसको हम लोग देखेंगे साउथ इंडिया। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने इस lecture को, pre medieval period को। तो पहला जो तथ्य है कि सर्वप्रथम भारत में जो जजिया कर था उसको लगाने का श्रेय सिंध के जो विजेता थे वो कौन थे, मोहम्मद बिन कासिम, उनको दिया जाता है। तो उन्होंने किस वर्ग को इस कर से पूर्णतः मुक्त रखा था?
तो उन्होंने जजिया कर तो लगाया था सर्वप्रथम भारत में, और फिर इन्होंने रिलैक्सेशन किस धर्म को दे दिया, कि, किस वर्ग को दिया था, तो इन्होंने ब्राह्मणों को उससे छूट दे दी थी कि जजिया कर लगेगा हिंदुओं पर, लेकिन किस पे लगेगा? तो वो क्षत्रिय पे लगेगा, वैश्य पे लगेगा, शूद्र पर लगेगा, लेकिन ब्राह्मणों पर कोई ऐसा कर नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि उस काल में जो ब्राह्मण थे वो डोमिने डोमिनेंट थे, इसीलिए ब्राह्मणों को उससे रिलैक्सेशन दे देगी और बाकी जो वर्ग थे उनको उस पर जजिया कर लगा दिया गया। अगला जो क्वेश्चन है कि किस ग्रंथ के उल्लेख के आधार पर यह माना जाता है कि जो मले मलिच्छ थे के अत्याचार से त्रस्त होकर जो महर्षि वशिष्ठ थे ने अत्याचारियों का विनाश हेतु आबी पर्वत पर एक यज्ञ किया और यज्ञ कुंड से चार राजपूत कुलों जैसे परमार, सोलंकी, प्रतिहार और चौहान का जन्म हुआ। तो इसका जो वर्णन देखने को मिलता है वो कहाँ देखने को मिलता है? तो इसका वर्णन पृथ्वीराज पृथ्वीरासो पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है उनमें देखने को मिलता है। पृथ्वीराज रासो किसने लिखा है? तो लिखा है किसने कि जो पृथ्वीराज चौहान थे उनके जो दरबारी कवि थे उनके द्वारा पृथ्वीराज रासो लिखा गया है। अब आप लोग कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि पृथ्वीराज चौहान के, के जो राज दरबारी कवि थे उनका नाम क्या था। ठीक, आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं कि उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ जो है का निर्माण करवाया था, जिसे कीर्ति स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। तो उसका निर्माण राणा कुंभा ने करवाया था। भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाले कौन थे? तो भारत पर पहली बार जो विदेशी जातियों द्वारा आक्रमण हुआ था तो उनमें सबसे प्रथम कौन थे? अरब थे। पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है उसको किसने लिखा है? तो उसको लिखा है चंद्रबरदाई ने। और यही चंद्रबरदाई जो थे वो पृथ्वीराज जो चौहान थे या फिर पृथ्वीराज तृतीय हैं उनके राज दरबारी कवि थे। और जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर वो कहाँ स्थित है? तो वो आबू पर्वत पर स्थित है। और आबू पर्वत कहाँ है? तो आबू पर्वत आपको राजस्थान में देखने को मिलता है। खजुराहो का जो मंदिर है, ठीक, उसको किसने बनवाया था? तो उसको चंदेल राजपूत शासकों द्वारा बनवाया गया था। इस और ये खजुराहो का जो मंदिर है इसके बारे में हाँ, हाँ मैंने पिछली class में डिस्कस कर दिया था, तो आप लोगों को ये याद भी होगा कि जो खजुराहो का जो मंदिर है वो चंदेल राजपूत शासकों द्वारा बनवाया गया था। जो विजय स्तंभ है वो कहाँ देखने को मिलता है? तो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में देखने को मिलता है। और जो विजय स्तंभ है उसे कीर्ति स्तंभ भी कहा जाता है। और चित्तौड़गढ़ में राणा कुंभा द्वारा विजय स्तंभ बनवाया गया है। ये है विजय स्तंभ की आ, जो फोटो, उसको आप लोग देख सकते हैं। अभी विजुअल अच्छे तरीके से कर दिया जाएगा।
किसे एक नया संवत चलाने का यश प्राप्त होता है? तो लक्ष्मण सेन एक शासक था, उसको नया संवत चलाने का यश प्राप्त होता है। गीत गोविंद एक पुस्तक है जिसकी रचना जयदेव ने किया है। और जयदेव किसकी सभा में अलंकृत करते थे? तो वो लक्ष्मण सेन की सभा को अलंकृत करते थे। लक्ष्मण सेन की सभा में जो जयदेव थे उनके राज दरबारी कवि थे, तो उन्होंने क्या लिखा है? गीत गोविंद लिखा है। भुवनेश्वर तथा पुरी के जो मंदिर हैं वो किस शैली में निर्मित है? तो वो चूंकि उत्तर भारत में पड़ता है, तो उत्तर भारत में जो मंदिर बनाने की जो शैली थी वो नागर शैली प्रचलित थी। तो जो भुवनेश्वर और पुरी के जो मंदिर हैं वो नागर शैली में बनाए गए हैं। भारत में प्रथम आक्रमणकारी कौन थे? तो उनके नाम में आता है मोहम्मद बिन कासिम। तो उन्होंने सर्वप्रथम भारत पर आक्रमण किया था। और साथ ही अगला क्वेश्चन है कि जो जगन्नाथ मंदिर है वो किस राज्य में है? तो जगन्नाथ मंदिर आपको उड़ीसा में देखने को मिलता है। और ये जगन्नाथ मंदिर की जो फोटो है। अगला क्वेश्चन है कि ताम्रपत्र लेख, जो ताम्रपत्र लेख होता है वो दर्शाते हैं कि प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का संपर्क था। कहाँ से था? तो जावा सुमात्रा से था, क्योंकि ताम्रपत्र लेख में ऐसा उल्लेख किया गया है। उसी के आधार पे ये कहा जाता है कि बिहार जो था वो जावा और सुमित्रा के राजाओं के संपर्क में था। अगला क्वेश्चन है कि गोविंद चंद्र गहड़वाल, गोविंद चंद्र गहड़वाल की एक रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जिन बिहार कहाँ बनवाया था? तो वो बनवाया था सारनाथ में। ठीक है, तो ये उल्लेख देखने को मिलता है। अगला जो क्वेश्चन है कि जो हमीर महाकाव्य में चौहान को बताया गया है क्या? तो हमीर महाकाव्य में चौहानों को राजवंशी या फिर सूर्यवंशी बताया गया है। आल्हा जो उदल थे वो किससे संबंधित थे? तो आल्हा उदल संबंधित थे कहाँ से? महोबा से। और आल्हा उदल चंदेल शासक परमार्थ देव जो परमल थे उनके सेनानायक हुआ करते थे ये आल्हा और उदल। और आल्हा उदल की जो आ, जो काव्य है वो आप लोग सुने ही होंगे, नहीं सुना है तो आप लोग एक बार सर्च करके इंटरनेट से देख लीजिएगा। और ये है विजय स्तंभ, ठीक है, तो ये आप लोग देख लीजिए जि, जिस, जिसको राणा कुंभा द्वारा बनवाया गया था। कहाँ बनवाया गया था? चित्तौड़गढ़ में बनवाया गया था। अगला जो क्वेश्चन है कि पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? तो ये पुस्तक है पृथ्वीराज विजय, इनके जो लेखक है वो है जयानक। अगला जो क्वेश्चन है, किस वंश ने आठवीं शताब्दी में दिलिका या फिर दिल्ली शहर की स्थापना की थी? तो वो तोमर वंश के शासकों द्वारा उसकी स्थापना की गई थी। जो लिंगराज मंदिर है उसकी नींव किसने डाली थी? तो वो ययाति केसरी ने डाली थी। लिंगराज मंदिर की जो नींव थी ययाति केसरी द्वारा डाली गई थी। अगला जो क्वेश्चन है, जो सोमनाथ का जो मंदिर है, सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण कब हुआ था? 1025 में हुआ था।
और वो महमूद गजनवी के द्वारा करवाया गया था। तो एक क्वेश्चन है कि सोमनाथ के मंदिर पर 1025 में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय जो गुजरात का शासक कौन था? तो उस समय गुजरात का शासक भीमदेव प्रथम हुआ करता था और उसी के काल में महमूद गजनवी द्वारा सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है कि हिंदू विधि पर एक पुस्तक है जिसका नाम मिताक्षरा है, और मिताक्षरा का जो ये पुस्तक है उसको किसने लिखा है? तो उसको लिखने वाले जो लेखक हैं उनका नाम विज्ञानेश्वर है। ठीक, विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा लिखा है। ये पुस्तक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विभिन्न जो एग्जाम है उनमें इस पुस्तक के बारे में कई बार पूछा गया है। अगला जो क्वेश्चन है वो है ब्लैक पगोड़ा। और ब्लैक पगोड़ा भी, ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ब्लैक पगोड़ा किसको कहा जाता है? कोणार्क में स्थित सूर्य मंदिर को कहा जाता है। और ये जो कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पड़ता है? तो वर्तमान में ये उड़ीसा में देखने को आपको मिलता है। अगला क्वेश्चन है कि किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद की दीवारों पर अंकित है? तो अढ़ाई दिन की जो झोपड़ा है उसकी मस्जिद की दीवारों पर जो अंकित है वो क्या अंकित है? वो हरिकेली के बारे में अंकित है। अगला जो क्वेश्चन है कि रानी जो पद्मिनी थी उनका नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय के साथ जोड़ा जाता है। तो उनके पति का क्या नाम था? तो उनके पति का नाम राणा रतन सिंह था। किनके? राणा पद्मिनी के। अगला जो क्वेश्चन है कि विक्रमशिला शिक्षा केंद्र, विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या था? तो वो थे धर्मपाल। धर्मपाल ने विक्रमशिला जो यूनिवर्सिटी थी उसको बनाया था। ठीक है, पाल वंश के जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो पाल वंश के संस्थापक का नाम गोपाल हुआ करता था। जो पाल वंश की जो राजधानी क्या थी? तो पाल वंश की राजधानी मुदगगिरी या फिर मुंगेर देखने को मिलती है। अगला जो क्वेश्चन था कि जोजाक भुक्ति वो क्या था? तो जोजाक भुक्ति प्राचीन में क्या था? बुंदेलखंड का नाम जो था प्राचीन काल में वो जोजाक भुक्ति देखने को मिलता है। चंदेल वंश के संस्थापक जो नन्नुक थे उनके पौत्र जयसिंह या फिर जेजा के नाम से भी यह जो प्रदेश कहलाया वो जोजाक भुक्ति कहलाया। ठीक, तो अगला जो क्वेश्चन है पुंड्रुवर्धन भुक्ति अवस्थित थी। तो पुंड्रुवर्धन भुक्ति जो अवस्थित थी वो कहाँ थी? उत्तर बंगाल में स्थित थी। सोमपुर महाविहार का निर्माण किसने करवाया था? तो उसका निर्माण धर्मपाल ने करवाया था। विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किस वंश के शासक द्वारा कराई गई थी? तो वो पाल वंश के शासकों द्वारा करवाई गई थी। लक्ष्मण जो संवत है का प्रारंभ किस वंश के द्वारा करवाया गया था? तो वो सेन वंश के द्वारा लक्ष्मण संवत का प्रारंभ करवाया गया था। गुर्जर प्रतिहार वंश की जो राजधानी थी वो गुर्जर प्रतिहार जो वंश की स्थापना किसने करी थी? तो वो नागभट्ट प्रथम ने की थी।
ठीक है, और अगला जो क्वेश्चन है कि महोदया किसका पुराना नाम हुआ करता था? तो कन्नौज के जो राजा भोज थे उनका नाम महोदया देखने को मिलता है। महानतम जो प्रतिहार राजा था वो कौन था? तो महानतम प्रतिहार राजा मिहिर भोज थे। महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो वो कुमारपाल की सभा को अलंकृत करते थे। कौन था? तो वो जैन धर्म के महाविद्वान थे हेमचंद्र। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है कि राष्ट्रकूट वंश की जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक दंती दुर्ग या दंती वर्मन सेकंड देखने को मिलता है। किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? तो वो है कंदरिया महादेव की मंदिर में एक विशालतम नंदी की मूर्ति पाई गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि महान संस्कृत कवि एवं नाटककार जो राजशेखर थे वो किसके दरबार से संबंधित थे? तो वो दरबार था महेंद्रपाल प्रथम का। उनकी दरबार में क्या थे? राजशेखर हुआ करते थे। और राजशेखर की जो महत्वपूर्ण पुस्तक है उसको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि उसके बारे में पिछली class में चर्चा हो चुकी है। जो अजय पाल थे वो किसके संस्थापक थे? तो अजय पाल अजमेर के संस्थापक थे। वह प्रथम भारतीय शासक कौन है जिससे तुर्क आक्रांता मोहम्मद गोरी का सर्वप्रथम सामना हुआ और जिसने मोहम्मद गोरी को परास्त किया? तो वो थे भीम द्वितीय। 1178 में मोहम्मद गोरी द्वारा गुजरात पर आक्रमण हुआ था। ठीक, 1178 में मोहम्मद गोरी द्वारा गुजरात पर आक्रमण किया गया था और उस समय वहाँ के जो शासक थे भीम द्वितीय थे, जिन्हें मूलराज के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने मोहम्मद गोरी को पराजित कर बंदी बना लिया जाता था। इसीलिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब मोहम्मद गोरी भारत पर आक्रमण किया था तो उसका सामना भीम द्वितीय से था और जिसने उन्हें परास्त किया था, तो वो किस सन में किया था? तो वो सन था 1178 ईस्वी। ठीक है, 1178 ईस्वी में भीम द्वितीय द्वारा या फिर मूलराज द्वारा मोहम्मद गोरी को पराजित किया गया था। अगला जो क्वेश्चन देखने को मिलता है कि किस शासक ने कालिंजर के जो अजय दुर्ग का निर्माण कराया था? तो वो थे धंगदेव। वह कौन सा संवत है जो कलचुरियों द्वारा प्रयुक्त किए जाने के कारण कलचुरी संवत भी कहलाता है? तो वो थे त्रैकूट संवत। ठीक है, त्रैकूट संवत जो थे वो कलचुरियों द्वारा प्रयोग किए जाने के कारण कलचुरी संवत भी कहलाता है। चंदावर का जो युद्ध था वो ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में लड़ा गया था। वो किसके मध्य लड़ा गया था? तो वो जयचंद और मोहम्मद गौरी के मध्य लड़ा गया था। और इस चंदावर के युद्ध में जयचंद की पराजय होती है और मोहम्मद गोरी विजित होता है। नौसेध चरित व खंडन खंड खाद्य के रचयिता श्री हर्ष किस शासक के राजकवि थे? तो वो जयचंद के क्या थे? राजकवि थे। किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडल ने उत्तरापथ स्वामिन कहा है? तो वो धर्मपाल को कहा है, क्योंकि धर्मपाल उस समय का प्रतापी राजा हुआ करता था। नवीं शताब्दी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान, ये प्रथम यात्री थे अरब यात्री जिनका नाम सुलेमान देखने को मिलता है। ये नौवीं सदी में भारत आए थे। तो ये किस साम्राज्य को रूहमा कहकर संबोधित किया? तो रूहमा कहकर उन्होंने पाल वंश के जो शासक थे और उनका जो साम्राज्य था उसको रूहमा रूहमा उन्होंने संबोधित किया था। सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो सेम, सेन वंश का संस्थापक सामंत सेन था। लिंगराज मंदिर किस शहर में अवस्थित है? तो वो, वो उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में स्थित है, जो कि बे ऑफ बंगाल की कोस्टल सिटी है। किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश को अल गुजर या एवं इस वंश के शासकों को बौरा कहा कहकर पुकारा जाता है? तो वो अल मसू अल मसूदी हैं। तो अल मसूदी ने किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश को अल गुजर या फिर इस वंश के शासकों को, को बौरा कहा था? तो वो अल मसूदी थे। जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण देखने को मिलता है कहाँ? तो वो दिलवाड़ा में देखने को मिलता है। दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वो आबू पर्वत स्थित है, जो कि वर्तमान में राजस्थान में देखने को मिलता है। कायस्थों की एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो कायस्थों की एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख ओसनम स्मृति में देखने को मिलता है। मोंडेरा का जो सूर्य मंदिर था वो किस राज्य में देखने को मिलता है? तो वो देखने को मिलता है गुजरात में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि हमारा जो डिस्कशन है वो उत्तर भारत का ख़त्म हो जाता है pre medieval period का, क्योंकि pre medieval period में जो भी उत्तर भारत से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य थे उनको हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे पूर्व मध्यकाल में pre medieval period में, और जो कि संबंधित होगा साउथ इंडिया से। ठीक है, तो अभी हम लोग साउथ इंडिया को देखेंगे और साउथ इंडिया से महत्वपूर्ण तथ्यों को आइए शुरू करते हैं। तो सब पहला क्वेश्चन है कि जो बादामी में दुर्ग का निर्माण करना करवाने वाले, तो बादामी में दुर्ग का निर्माण करवाने वाले या बादामी को राजधानी बनाने का श्रेय किस चालुक्य शासक को जाता है? तो वो पुलकेशिन प्रथम थे। चालुक्य शासक पुलकेशिन प्रथम जो थे वो बादामी को अपनी राजधानी बनाए और वहाँ पर एक दुर्ग का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन क्या है कि किस चालुक्य शासक ने थानेश्वर या फिर कन्नौज के महान शासक हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर परास्त किया और उसे दक्षिण में बढ़ने से रोका था? तो वो शासक का नाम पुलकेशिन द्वितीय था। इसको हम लोगों ने जब हर्षवर्धन काल पढ़ा था तब इसके बारे में चर्चा की गई थी।
चालुक्य और पल्लव का जो संघर्ष है उसके दौरान पुलकेशिन द्वितीय की हत्या कर वातापी पर कब्जा कर लिया गया था और उस समय जो उपाधि उन्होंने धारण की थी वो, वो उपाधि थी वातापी कोंडा की। तो वो ऐसे कौन से शासक थे? ठीक, तो वैसे शासक का नाम नरसिंह वर्मन फर्स्ट, जिसे मामल्ल कहा जाता है। उन्होंने जब पुलकेशिन द्वितीय की हत्या कर दी युद्ध में और फिर उन्होंने तब जो उपाधि धारण की वो वातापी कोंडा थी। ठीक है, जो वातापी का विजेता जिसका अर्थ होता है कि किस चालुक्य शासक ने चेर, चोल और पांडे को हराया, जिस कारण उसे तीन समुद्रों बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर का स्वामी भी कहा गया। तो उनका नाम विक्रमादित्य प्रथम था। तो विक्रमादित्य प्रथम ने चेर, चोल और पांडे तीनों जो राज्य थे उनके राजाओं को हराया था। और तीनों जो राज्य थे, जो चेर था, चेर अरब सागर, अरब सागर से संबंधित थे, अरब सागर के कोस्टल सिटी अर्थात केरल के साइड पड़ते थे। और जो दूसरा थे पांड्य थे, तो पांड्य बंगाल की खाड़ी जैसे जो विशाखापत्तनम वाला क्षेत्र आंध्र प्रदेश का क्षेत्र था, तो उसको कहा जाता था वो पांड्य के साम्राज्य में आता था। और जो चोल था वो तमिलनाडु में शासन करते थे, तो वो हिंद महासागर की जो सीमा थी उसको टच करते थे। तो इसीलिए ये स्टेटमेंट दी गई है कि बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर का स्वामी भी कहा गया किसको? विक्रमादित्य प्रथम को। अगला जो क्वेश्चन है कि श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो वो राजेंद्र प्रथम था। अगला जो क्वेश्चन है कि राष्ट्रकूट वंश की राजधानी क्या थी? तो मालखंड या फिर मान्यखेत थी। ठीक है, तो मान्यखेत हुआ करती थी। अगला जो क्वेश्चन है कि हिरण्यगर्भ, हिरण्यगर्भ धार्मिक कार्य किसने कराया था? तो वो दंती दुर्ग ने करवाया था। दंती दुर्ग ने हिरण्यगर्भ धार्मिक कार्य उज्जैनी में कराया था। पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राष्ट्रकूटों ने करवाया था। तंजौर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राजराजा फर्स्ट ने करवाया था बृहदेश्वर के मंदिर का निर्माण। चालुक्य वंश का सर्वाधिक जो प्रसिद्ध शासक था कौन था? तो वो पुलकेशिन द्वितीय था। पुलकेशिन जो द्वितीय था उसने चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। कौन सा शहर चोल राजाओं की राजधानी था? तो वो था तंजौर, जिसे तंजावुर भी कहा जाता था। पांड्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो उनकी राजधानी मदुरै हुआ करती थी। राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो उसका संस्थापक दंती दुर्ग था। विरूपाक्ष का जो मंदिर है उसका निर्माण किसने करवाया है? तो उसका निर्माण चालुक्यों द्वारा करवाया गया था। तो ये महत्वपूर्ण तथ्य थे। कुछ और तथ्यों के बारे में हम डिस्कस करते हैं कि पल्लवों के पल्लवों के एकाश्मीय रथ मिलने का स्थान कहाँ है? तो वो महाबलीपुरम है। महाबलीपुरम में पल्लव शासकों द्वारा रथ मंदिरों का निर्माण कराया गया था। होलसेल की राजधानी का नाम क्या था? तो उनकी राजधानी का नाम द्वार समुद्र था। महाबलीपुरम जो कि एक मुख्य नगर है, वह कला में किन शासकों की रुचि को दर्शाता है? तो वो वो पल्लव शासक थे। यादव सम्राटों की राजधानी कहाँ थी? तो यादव सम्राटों की राजधानी देवगिरी हुआ करती थी। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? तो वो शैव धर्म को उन्होंने संरक्षण प्रदान किया था चोल शासकों द्वारा। प्रथम शासक कौन था जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की थी? तो वो राजा राजराजा प्रथम थे, जिन्होंने भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता इन्होंने स्थापित की थी कहाँ? अरब सागर में। अगला जो क्वेश्चन है कि किस साम्राज्य के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? तो वो थी चोल साम्राज्य के पास। और कहा जाता है कि चोल साम्राज्य के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी और इसी नौसेना की सहायता से उन्होंने श्री विजय, सिंघल मतलब श्रीलंका, मालदीव्स आदि द्वीपों को इन्होंने विजित किया था। प्रशासन के क्षेत्र में चोल राजवंश का मुख्य योगदान क्या था? तो उनका जो योगदान था सुसंगठित स्थानीय स्वशासन में था। इसीलिए ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि प्रसा जो चोलों का, चोल किस लिए प्रसिद्ध थे? तो चोल प्रसिद्ध थे सुसंगठित स्थानीय स्वशासन के लिए। एलोरा का जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो उस राजा का नाम कृष्ण प्रथम है। कृष्ण प्रथम ने एलोरा में जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है उसका निर्माण इन्होंने करवाया था। अगला जो तथ्य है कि चोल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयालय था। महाभारत का भारत बेनवा भारत बेनवा नाम से तमिल में अनुवाद देखने को मिलता है, तो उसको किसने किया था? तो पेरुंद देवनार ने उन, इस अनुवाद को किया था। पल्लवों की राजभाषा क्या थी? तो पल्लवों की जो राजभाषा थी वो संस्कृत थी। एलोरा का चौंतीस नंबर की जो गुफा का मंदिर है वो कब बनवाया गया था? तो एलोरा का जो चौंतीस नंबर की जो गुफा है उसका निर्माण 700 से 800 ईस्वी में कराया गया था। तीन मुख वाली जो ब्रह्मा विष्णु महेश की जो मूर्ति है जिसे त्रिमूर्ति के नाम से जानी जाती है, ये ये किस गुफा में है? तो ये एलिफेंटा की गुफा में स्थित है। एलिफेंटी एलिफेंटा की जो गुफा है वो कहाँ मिलता है? तो वो मुंबई के पास समुद्र में देखने को मिलता है। ठीक है, जिसे आ, किन शासकों द्वारा बनवाया गया था? तो ये राष्ट्रकूट शासकों द्वारा बनवाया गया था। अगला जो क्वेश्चन है कि होयसल स्मारक पाए जाते हैं तो कहाँ पाए जाते हैं? तो होयसल के जो स्मारक है वो हेलेबिड या बेल्लूर में देखने को मिलते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है कि चोलों द्वारा किसके साथ घनिष्ठ राजनीतिक तथा वैवाहिक संबंध स्थापित उन्होंने किया था? तो वो बेंगी के जो चालुक्य थे उनके साथ उन्होंने अपने वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। अगला जो क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है वो है राष्ट्रकूट को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? तो तैलप जो सेकंड था उसके द्वारा राष्ट्रकूट जो राजवंश था उसका विध्वंस उसने किया था। अगला जो क्वेश्चन है कि किसने कन्नड़ काव्य शास्त्र की प्राचीनतम कृति कविराज मार्ग की रचना की है? तो वो है अमोघ वर्ष ने। अमोघ वर्ष ने कविराज मार्ग की आ, रचना की है, जो कि कन्नड़ का काव्यशास्त्र की सबसे प्राचीनतम कृति है। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है कि किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है? तो वो राष्ट्रकूट का जो शासन था वो कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है। मंदिर स्थापत्य की जो द्रविड़ शैली है का आरंभ किस राजवंश के समय में हुआ था? तो वो पल्लवों के काल में जो आ, मंदिर स्थापत्य की द्रविड़ शैली का आरंभ माना जाता है। अगला जो क्वेश्चन है कि चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किसने किया था? तो वो विक्रमादित्य जो सिक्स थे, विक्रमादित्य षष्ठ, उनके द्वारा चालुक्य विक्रम संवत का प्रचलन किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि चोल काल में नौसेना का सर्वाधिक विकास किसके समय में हुआ है? तो वो राजेंद्र प्रथम के काल में आ, क्या हुआ है कि चोल काल में नौसेना का सर्वाधिक विकास इन्हीं के काल में हुआ था, क्यों राजेंद्र चोल ने अपनी जो नेवी थी उसको बहुत बढ़ा दी थी। राजेंद्र चोल द्वारा किया गया जो बंगाल अभियान था उस समय बंगाल का शासक कौन था? तो वो महिपाल प्रथम था। उस समय राजेंद्र चोल द्वारा बंगाल पर आक्रमण किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंघल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? तो वो था कुलोतुंग प्रथम। कुलोतुंग प्रथम ने श्रीलंका के जो राजकुमार थे उनसे अपनी पुत्री का विवाह किया था। और तंजौर के जो चोल राज्य की जो राजधानी बनाने वाला कौन था? तो वो था विजयालय। तंजौर को चोल राज्य की राजधानी किसने बनाया? तो विजयालय ने बनाया। और विजयालय ही चोल जो राजवंश था उसके संस्थापक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जो बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के जो पांच शिलालेख किस राज्य में मिलते हैं? तो वो कर्नाटक में आपको देखने को मिलेगा। दक्षिण भारत का तक्कोलम का जो युद्ध हुआ था वो चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ था। ठीक है, हैं? और अगला जो तथ्य है वो अभी देख लेते हैं।
कि एलोरा गुफाओं का निर्माण किसने कराया था? तो एलोरा गुफाओं के निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया था। द्रविड़ शैली के जो मंदिर हैं उनमें जो गो, गोपुरम बनाया जाता है तो उस गोपुरम से क्या तात्पर्य है? तो गोपुरम क्या होता है? तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन से मतलब है। अभी आपको फिर से नहीं समझ में आएगा कि तोरण क्या है। तो तोरण क्या होता है कि जो जो मंदिर का परिसर होता है, जैसे मान लिया जाए कि ये मंदिर हो गई, ठीक, अब ये मंदिर का परिसर हो गया, मतलब जो जहाँ तक मंदिर की जो ज़मीन होती है उसको माना जाता है कि परिसर है, ठीक। तो ये मंदिर परिसर हो गया। तो जब भी आप मंदिर के परिसर में इंटर करते हैं तो जो मेन दरवाज़ा होता था उसी को तोरण कहा जाता था, तोरण द्वार कहा जाता था। तो उसी तोरण पर क्या होता था कि जो गेट बनाए जाते थे वो बहुमंजिला भवन से बनाए जाते थे, ठीक। तो क्या हुआ कि दक्षिण भारत में इस तोरण का महत्व बढ़ता चला गया और राजा जो थे वो तोरण को इतना भव्य बनाते थे कि कभी-कभी ये होता था कि मंदिर उस भव्यता के कारण छिप जाया करता था। और इस तोरण को बनवाने में जो दक्षिण भारत के जो राजा थे वो अपने को प्रतिष्ठित समझने के लिए उस तोरण को और अधिक बहुमंजिला बनाते बनाते ए, एक समय ऐसा आया कि वो मंदिर से ऊपर हो जाया करते थे। तो ऐसी प्रथा स्टार्ट हो गई और जैसे जो राजा जितना बड़ा तो जो तोरण बनवाएगा, गोपुरम बनवाएगा, वो उतना ही धनवान और प्रतिष्ठित समझा जाता था। तो इसके लिए आ, दिखावट के लिए, दिखावे के लिए ये जो गोपुरम थे वो बड़े होते चले गए। ये दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली में ये बहुत फेमस था, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है कि एलोरा में गु, गुफाओं और जो शैलकृत मंदिर हैं उनका संबंध कहाँ है? तो उनका संबंध केवल अब हिंदू, बौद्ध एवं जैनों से देखने को मिलता है। अगला जो क्वेश्चन है कि चोल प्रशासन की विशेषता क्या थी? तो जो चोल प्रशासन की जो विशेषता थी वो ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता से संबंधित थी। ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता से चोल प्रशासन संबंधित था। चोलों का जो राज्य था किस क्षेत्र में फैला हुआ था? तो चोलों का जो राज्य था वो कोरोमंडल तट पर स्थित था और दक्कन के कुछ भागों में यह देखने को मिलता है। चोल शासकों के समय में बनी हुई प्रतिमाओं में सबसे अधिक विख्यात हुई कौन सी प्रतिमा है? तो वो नटराज की शिव की कांस्य प्रतिमा है, ठीक है। ये बहुत ही फेमस हुई है चोल शासकों की जो ये बनवाई गई थी। किस राष्ट्रकूट शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना करवाई थी? तो वो कृष्ण तृतीय थे। कृष्ण तृतीय द्वारा रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना करवाई गई थी। और जो कृष्ण तृतीय थे किस वंश के शासक थे? तो वो राष्ट्रकूट वंश के शासक थे।
ठीक है, तो कुछ अब हम लोग टेबल डिस्कस करेंगे जिनमें महत्वपूर्ण तथ्य समाहित हैं। तो पहला जो हम लोग देखेंगे कि चोलों के समय में जो अभिलेख बनवाए गए थे, तो उन अभिलेखों में कुछ टैक्सों के नाम लिखे हुए हैं कि कौन सा टैक्स किसके लिए था, तो उसका विवरण हम लोग देखते हैं जो कि इस टेबल में आपको दिखेगा। तो इधर हम देखेंगे कर का नाम, जो टैक्स का नाम होता है उसको देखेंगे, और वो किससे संबंधित था उसकी जो जानकारी है उसके जस्ट सामने दी हुई है। ठीक, जो, जो संबंधित क्षेत्र है उसको। तो पहला टैक्स का नाम था आयाम, आयम। जो आयम था वो राजस्व से संबंधित था, और दूसरा जो टैक्स था वो कुदमय था। तो कुदमय क्या था, एक प्रकार की लगान थी। तीसरा टैक्स था मरमज्जाडी। मरमज्जाडी क्या था, ये वृक्ष कर था। और किड़ा किड़ा ककस्सु, तो किड़ा ककासु क्या था कि जो नर पशु पर लगने वाला कर हुआ करता था कि अगर जो भी मेल एनिमल आपके पास होगा तो उस पर जो टैक्स लगता था सरकार का, तो वो क्या था, किड़ा कासु था। ठीक है, और पड्डिकावल क्या था, तो पाडिकावल क्या था कि गांव की रक्षा के लिए लिया जाने वाला जो कर था उसे पाडिकावल कहा जाता था। और वालित्तमम क्या था, तो वालित्तमम द्वार कर था। वाल जो लित्तमम का था वो द्वार कर था। और मनैरे क्या था, मनैरे जो था वो भवन कर था। अगला जो था कडैरे क्या था, तो कडेरा जो दुकानों पे लगने वाला जो टैक्स था वो था। और तीसरा था आजीवक्काउ कासु, तो आजीवक्काउ कासु जो क्या था वो आजीविकों पर लगने वाला कर हुआ करता था। और पेवरी क्या था, वो तेलियों से लिया जाने वाला कर था। और मगैन में क्या था, तो मगैन में क्या था, कुम्हार, लुहार, सुनार आदि से लिया जाने वाला जो कर था वो मनैगमे कहलाता था। तो ये टैक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनसे क्वेश्चन जो देखे गए हैं, जो पैटर्न बदल रहा है, बदल रहा है एग्जाम्स का, तो उनमें क्या होता है कि अभी मनेरे पूछ लिया जाएगा। तो मनेरे जो चोल काल में कौन सा टैक्स था, आपके पास ऑप्शन हो जाएगा राजस्व, लगान, वृक्ष कर या फिर भवन कर। तो आपका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, भवन कर। तो ऐसे क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। और अगर, अगर स्टेट पीसीएस के एग्जाम या फिर सिविल सर्विस के एग्जाम में अगर इसको देखा जाए तो फिर वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो जाता है कि जो कि जो, जो कुदैमे था वो चोल काल में एक राजस्व कर हुआ करता था, जो कि उस समय जो प्रजा पे लगाया जाता था, ऐसे करके स्टेटमेंट बनाएंगे तो फिर वो स्टेटमेंट में जो जानकारी दी गई है उनमें ये जानकारी गलत हो जाती है। तो इसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगली जो हम लोग टेबल देखेंगे तो उस टेबल में जो प्रमुख चोल शासक थे उनकी क्या कौन-कौन सी उपाधि हुआ करती थी कि आ, कोई अगर कोई साम्राज्य जीतता है तो उन पर वो लोग उपाधि धारण करते थे, तो उन उपाधियों को हमको देखना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम जो राजा थे वो विजयालय थे। तो विजयालय की जो उपाधि थी वो परकेसरी कहलाती थी, वो परकेसरी की उपाधि धारण करते थे। जो आदिल प्रथम थे तो आदिल प्रथम कोदंडराम की उपाधि धारण करते थे। और अगली जो, जो राजा हैं वो परांतक प्रथम है, तो मदुरै कोंड की उपाधि धारण करते हैं। और राजा राज प्रथम जो थे वो राजराज या फिर काडलूर साले कलमरूत की जो उपाधि थी वो धारण करते थे। राजेंद्र जो प्रथम थे वो गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण करते थे। राजा धीराज प्रथम जो थे वो विजय राजेंद्र की उपाधि धारण करते थे। और राजेंद्र जो तृतीय थे वो प्रकेसरी की उपाधि धारण करते थे। एक क्वेश्चन भी पूछा गया है कि निम्न में से दक्षिण भारत का कौन सा राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था? तो ये अभी हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है। तो ऑप्शन आपके पास हो जाएंगे चोल, चेर, पल्लव, राष्ट्रकूट। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? चोल। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं और एक नई टेबल को देखते हैं कि चोल शासकों द्वारा निर्मित कराए गए जो मंदिर हैं वो कौन-कौन से मंदिर हैं, उनको हम लोग को देखना है कि चोलों द्वारा कौन-कौन से महत्वपूर्ण मंदिर का निर्माण करवाया गया है। तो फिर अब हम लोग कैटेगरी देखेंगे, राजा की है, स्थान की है और मंदिर की है। ठीक है, तीन रो दिए गए हैं। अब देखते हैं क्या-क्या है। तो पहला है कि विजयालय। विजयालय द्वारा क्या है कि चोलेश्वर मंदिर बनवाया गया था। और ये मंदिर कहाँ बनवाया गया था? नर्मत्तालाई में बनवाया गया था। नर्मत्तालाई में उन्हें चोलेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। आदित्य जो प्रथम थे उन्होंने नागेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। और ये कहाँ था? कुंभकोणम में था। कुंभकोणम में आदित्य प्रथम द्वारा नागेश्वर के मंदिर का निर्माण कराया गया था। अगला जो राजा है वो है आदित्य प्रथम। आदित्य प्रथम ने बाल सुब्रह्मण्यम मंदिर का निर्माण कराया था जो कि कन्नूर में स्थित है। और ये मंदिर बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक बार आप लोग बाल सुब्रमण्यम जो मंदिर है उसके बारे में सर्च कर सकते हैं, तो उसकी जो विशेषताएं हैं मंदिर की, जो तथ्य हैं उनके बारे में आप जान सकते हैं। और बाल सुब्रमण्यम जो मंदिर है उसके बारे में एक प्रथा प्रचलित है, एक कथा प्रचलित है, वो उसको आप लोग खोजिएगा, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग कथा है और उससे बहुत ही संबंधित तथ्य आपको देखने को मिल जाएंगे। एक साउथ में मूवी भी बनी है बाल सुब्रमण्यम मंदिर के ऊपर, तो उस उस मूवी का भी आप लोग देख सकते हैं। नाम हालांकि मुझे याद नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है कि आदित्य प्रथम था, तो आदित्य प्रथम ने एक मंदिर और बनाया है, सुंदरेश्वर का मंदिर। और ये कहाँ, ये कहाँ उन्होंने बनवाया है? तिरकट्टले में बनवाया है। तिरकुकट्टले में इन्होंने सुंदरेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था। अगले जो राजा हैं वो हैं परांतक प्रथम। और परांतक प्रथम ने कोरंग पंथ मंदिर जो था, कोरंग पंथ जो मंदिर है वो श्री निवास निवासन निवासनलूर में बनाया है। ठीक है, कोरंगनाथ का जो मंदिर है वो श्रीनिवास नल्लूर में इन्होंने बनवाया है। अगला जो राजा है वो राजराम प्रथम थे। राजराम जो प्रथम थे उन्होंने राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण कराया है। ये तंजौर में है और ये बहुत ही विशाल मंदिर है राजराजेश्वर का मंदिर, जो कि अपनी भव्यता के लिए बहुत ही फेमस है। अगला जो राजा है वो राजराज प्रथम भी हैं और इन्होंने क्या अगली का मंदिर बनवाई है, बीरवालीश्वरम जो मंदिर है उन्होंने तनवेली में इन्होंने बनवाया है। अगला जो मंदिर है वो राजराज द्वितीय का है, उस मंदिर का नाम ऐतरेश्वर मंदिर है और ये कहाँ है, ये दारसुरम में स्थित है, दारसुरम में ये मंदिर स्थित है। तीसरा जो मंदिर है बहुत ही फेमस जो है अगला कुलोतुंग तृतीय का है, जो कि कंपहरेश्वर का जो मंदिर है, इस मंदिर को उन्होंने त्रिभुवन में बनवाया है। ठीक है, त्रिभुवन में इन्होंने बनवाया है। अगला जो क्वेश्चन है कि ईसा की जो प्रारंभिक शताब्दियों में भारत तथा रोम के बीच जो घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की सूचना किस पुरा स्थल की खुदाई से प्राप्त होती है, तो ये आप लोग बताएंगे कि ये कहाँ मिला है, मदुरै में मिला है, ताम्रलिप्ति में मिला है, तोंडी में मिला है या फिर अरिकामेडु में मिला है। तो वो स्थान था अरिकामेडु, आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो मंदिर है उनके संबंधित राजा हैं, वो जो स्थान है वो आप लोग देख लीजिएगा। इससे क्या होता है कि जब आप क्रोनोलॉजी मिलाएंगे तो फिर आपको गलत होने का जो चांसेस है वो नहीं रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि आज का हमारा lecture जो pre medieval period से संबंधित था वो यहाँ पे समाप्त हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन हम अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे मध्यकाल, और मध्यकाल में क्या पढ़ेंगे, जो मुस्लिम इन्वेजन था, मुस्लिम आक्रमण था, वहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे और फिर दिल्ली सल्तनत होते हुए मध्यकाल को हम लोग पार कर जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही था। आप सभी लोगों को हमारा ये lecture कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। और आज के लिए बस इतना ही था। आप सभी लोगों का धन्यवाद और नमस्कार।